फरीत कोट के SSP की तरफ से दो अलग-अलग मामलों में एक प्रेस कॉन्फरेंस की गई है जिसमें पहला मामला फोन और सोशल मीडिया के द्वारा जान से मारने की धमकियां देने से संबंधित और दूसरा मामला नशे का धंदा करने वालों के खिलाब कारवाई करने से खबरें वाईरल होती ही रहती हैं परन्तु इसको रोकने में फरीत कोट पुलिस कामयाब हुई इस मामले में उन्होंने फरीत कोट जिले के दो नौजवानों को हत्यारों समेत कबू किया है जिसमें उक्त नौजवान किसी नौजवान को मारने की धंकियां दे रहे थे जिस में गश्ट और नाकाबंदी कर अधिक से अधिक संख्या में पुलिस फोर्स की हाजरी यकीनी बनाई जाए और सोशल मीडिया सेल के द्वारा इन बुरे अंसरों की गतिविधियों पर निगरानी रखी जाए फरीद कोट जिले के SSP के निर्देशों पर साइबर पेट्रोलिंग की तरफ से ऐसी धमकियां देने वाले व्यक्ति को काबू करके उससे दो पिस्तॉल 32 बोर छे रौंद 32 और एक कटा 12 बोर सहित दो जिंदा रौंद 32 बोर भरामत किये गए पकड़े गया रोपी के खिलाप असला एक्ट के अंतरगत मुकदमा दर्च कर तफ्तीश की जा रही है फरीद कोट से हल चल के लिए गुरपीत सिंग की रिपोर्ट अपने एक दुश्मन हर मनपरीत नाम दे मुंडे नू जानो मारंदी तम कियां फेस्बुक ते दे रहे सी असी एना ते निगा रखी हो इसी अपनी साइबर पेट्रोलिंग स्कीम देताया तो जो चे काफी बडीसानू रिकबरी हो इया कि तिन फायराम्स ते एट राउंड परचा दर्ज कीता हुआ सी प्रॉपर इन्हों डूंगा इनल वेरिफाय करांगे सानू हो और वी दिचे रिकबरी हों दियों में जडिया है गी है इनने एक मडर प्लान ओट कीता सी नाल ते असी मडर टाले या नाल सी एना तो रिकबरी कराई है